दोस्तों welcome to C for career your ultimate stock market motivation. दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी को, ठीक है। तो पहले निफ्टी 50 को देख लेते हैं कि हुआ क्या आज इसमें, ठीक है। काफी लोगों ने मैसेज किया सर ये नीचे गिरा क्यों, ठीक है, तो वो भी बताऊंगा और कल क्या हो सकता है वो भी बताऊंगा। अंत तक बने रहना, पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है डेली एजुकेशनल रील्स के लिए, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने निफ्टी 50 का चार्ट खोला हुआ है और यहाँ पर कुछ आपको ब्लू लाइन्स दिख रही हैं, that is the support level, okay. और ये जो कर्व में लाइन जा रही है that is E M A twenty, okay, that is very important because Nifty अभी तक जहां भी जा रहा है ई एम ए ट्वेंटी का सपोर्ट लेकर ही ऊपर की तरफ जा रहा है। So this line is very important, E M A twenty is very important, note down, okay. आप अपने हर चार्ट पर ई एम ए ट्वेंटी का यूज कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त आपको ये सिग्नल देता है, ठीक है ना, ठीक है। कि देखिए यहाँ तक जहाँ जहाँ ई एम ए ट्वेंटी गई है वहाँ वहाँ ऊपर गया है, ठीक है ना, वहीं से निफ्टी ऊपर गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अभी क्या बनी है, आज की जो क्लोजिंग कैंडल है वो है बहुत बड़ी, बहुत बड़ी बियरिश कैंडल, ओके। दिख रही है आपको सामने कितनी बड़ी बियरिश कैंडल बनी है, सब डर जाएंगे, ओ my God ये क्या हो गया, ठीक है। और इसके पहले बनी है ग्रीन कैंडल, तो ये हो गई bearish engulfing candle, right. Bearish engulfing candle क्या होती है, you want to see bearish engulfing candle क्या होती है, गूगल पर देखिए, सेम एग्जैक्टली ऐसे ही बन रही है ना, छोटी सी रेड, छोटी सी ग्रीन और उसके बाद एक रेड, उसके बाद क्या हुआ देखा आपने। तो क्या ये भी निफ्टी में हो सकता है, ये very big question, okay. So उसको हम आज एनालाइज करेंगे। अब देखिए सबसे बड़ी बात क्या हुई है, यहाँ पर एक सपोर्ट लिया है, जो सपोर्ट था वहां पे ही पीछे चला गया, ऊपर चला गया, कैंडल ने इसको तोड़ा नहीं, एक ट्रेंड लाइन जो चल रही है उसको भी नहीं तोड़ा है। So this is very good thing कि निफ्टी ने सपोर्ट ले लिया है, सपोर्ट को ब्रीच नहीं किया है, ठीक है ना। बनी रहने दो bearish engulfing candle, no problem. अब हम देखते हैं कि वीकली टाइम फ्रेम पर क्या है। वीकली टाइम फ्रेम पर भी निफ्टी क्या बियरिश है, डेली पर तो बियरिश दिख रहा है, वीकली टाइम फ्रेम पर देखते हैं, यस वीकली टाइम फ्रेम पर भी बियरिश है, क्योंकि यहाँ पर भी रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो गया है और ये और ये ट्वीजर टॉप टाइप का दिख रहा है। अब ट्वीजर टॉप क्या होता है आने वाले समय में बताऊंगा। ट्वीजर टॉप एक बियरिश पैटर्न होता है, रिवर्सल पैटर्न होता है, जहां पर बोलता है कि अब ट्रेंड रिवर्स होने वाला है, तो उस टाइप का कुछ फॉर्मेशन हुआ है, अभी कंफर्म नहीं कह सकते, ठीक है ना, क्योंकि अभी सपोर्ट पर रुका हुआ है, ठीक है। मंथली पर जाएंगे, मंथली पर देख लेते हैं क्या है। मंथली पर तो जबरदस्त बुलिश है, ओके। तो इसका मतलब निफ्टी लॉन्ग टर्म के लिए अभी खतरा नहीं है हमारे लिए, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा खासा मूव दे सकता है। तो अभी थोड़ा डेली और वीकली पर हम स्ट्रगल कर रहे हैं। अब चलते हैं जरा फोर आवर्स पर और देखते हैं कि क्या हुआ। देखिए दोस्तों फोर आवर्स में जो लास्ट की जो कैंडल बनी है, देखिए आज सत्ताईस जुलाई है ना, लास्ट की जो कैंडल बनी है वो पिन बार है, इसे बोलते हैं पिन बार, मतलब नीचे से प्राइस रिजेक्शन मिला है, नीचे से विक लंबी है, ऊपर बॉडी छोटी है, इसे बोलते हैं पिन बार। ये भी मैं आपको बाद में समझाऊंगा, तो अभी समझ लीजिए, जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो सीख लीजिए। जो पिन बार होता है, नीचे से अगर रिजेक्शन मिला है तो पतला होता जाएगा नीचे से, और यहाँ सपोर्ट से इसने सपोर्ट ले लिया है, यहीं से प्राइस रिजेक्शन मिला है, मतलब कि बायर एंटर हुए हैं इसमें, बाद में शुरू में सेलिंग हुई है और बाद में बायर्स एंटर हुए हैं, तो नीचे की विक, नीचे लंबी विक बनी है और ऊपर बॉडी छोटी है। Okay, so that is a good sign कि मतलब बायर्स एंटर हो गए हैं मार्केट में। अब जरा देखिए दोस्तों, आज मंथली एक्सपायरी थी, वीकली एक्सपायरी थी, तो मार्केट दोनों मूव दिखाता है, ऊपर का भी नीचे का भी। So that is also another reason for fall. Okay, अब देखो शॉर्टर टाइम फ्रेम पर मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, पंद्रह मिनट पर चलते हैं। देखिए लास्ट के पंद्रह मिनट में निफ्टी में निफ्टी में क्या हुआ, देखिए तीन बजे और सवा तीन बजे जबरदस्त बाइंग हुई है, बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बन गई दोस्तों। बुलिश एनगल्फिंग जानते हैं क्या करती है, पूरी सेलिंग को, जितनी भी सेलिंग हुई है थ्रू आउट the day, उसको खाकर ये लोग ग्रीन में कन्वर्ट हो गए हैं। तो मतलब शॉर्टर टाइम फ्रेम में निफ्टी में जबरदस्त बाइंग हुई है लास्ट के पंद्रह मिनट में। अगर पाँच मिनट में जाएंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखिए पाँच मिनट में बुलिश एनगल्फिंग कैंडल तीन ब, तीन बजे के बाद, ओके, ये है टू फिफ्टी फाइव की कैंडल और ये है तीन बजे की कैंडल देखिए, और फिर पाँच मिनट की कैंडल बढ़ते बढ़ते जबरदस्त बाइंग आई है। इसका मतलब कल क्या हो सकता है, कल गैप अप ओपनिंग हो सकती है निफ्टी की, because buyers have entered aggressively, okay, in the last moment. Last के आधा घंटे में बायर्स जबरदस्त बाइंग हुई है निफ्टी में। ओके, इवन दो डेली पर टोटल, अब आपको टोटल रेड क्यों दिख रही है, क्योंकि देखिए जरा सुबह हुआ क्या, पूरे दिन भर क्या हुआ निफ्टी में, यहाँ खुला गैप अप ओपन हुआ था, उसके बाद ये देखिए नौ बीस से जो सेलिंग स्टार्ट हुई है तो सेलिंग ही हुई है, ठीक है ना, रेड ही red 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 red. तो आप, आपकी और लास्ट मोमेंट पे आपकी बाइंग हुई है, तो आपकी जो ओवरऑल कैंडल का जो सम है जो डे पर आया है वो रेड ही आएगा, because पूरे दिन तो सेलिंग हुई है ना, लास्ट मोमेंट पे बाइंग हुई है, तो आपको ग्रीन कैंडल तो बनी नहीं है, तो रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। लेकिन हमें सिग्नल क्या मिला है, नीचे से देखिए सपोर्ट ले लिया, रिजेक्शन मिला है। इसका मतलब ये हुआ कि कल गैप अप ओपनिंग के चांसेस हैं, because buyers have aggressively entered in the Nifty. Okay, so that is a very good sign. तो कल देखते हैं कि निफ्टी गैप अप ओपन होता है कि नहीं होता है, ठीक है। अब देखिए निफ्टी को हमें खतरा कब तक नहीं दोस्तों, जब तक ये ब्लू लाइन बड़ी सी देखिए उन्नीस तीन सौ का सपोर्ट जो है ना, बहुत ही जबरदस्त सपोर्ट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ देखिए एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार निफ्टी ने गिरने की कोशिश करी, तो ये जो रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट बन गया है, ठीक है। तो अब ये सपोर्ट बहुत ही जबरदस्त है, तो उन्नीस तीन सौ तक निफ्टी पूरा सेफ है, आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, और अभी भी कोई डाउन ट्रेंड नहीं बना हुआ है। डाउन ट्रेंड देखिए लाइन चार्ट में अगर मैं इसको कन्वर्ट कर लूँ तो मैं बता देता हूँ, देखिए lower lows, lower highs, lower lows, but उतना लो नहीं गया है, ऑलमोस्ट उसी लेवल पर सस्टेन कर रहा है, ठीक है ना, सपोर्ट ले लिया है, ठीक है। So that is a good sign, अभी कोई खतरे की बात नहीं है, ठीक है। So that is another thing. दूसरा, अब निफ्टी के जो कॉन्स्टिट्यूएंट है जिनका सबसे ज्यादा वेटेज है, like Reliance, H D F C bank, Infosys, I T C, L N T, Axis, Kotak Mahindra, all these things, इनको देख लेते हैं, क्योंकि निफ्टी अगर गिरा है इसका मतलब इन्होंने परफॉर्म नहीं किया आज, ठीक है ना। देखिए आईटीसी रेड में है, देखिए आईटीसी रेड में, ओके, सारे दिखा देता हूं मैं आपको, कोई भी बहुत ही कम, एक भी ग्रीन में नजर नहीं आएगा आज। एक्सिस बैंक रेड में, ये सब मेजर कंस्टिट्यूएंट है निफ्टी के, okay, top ten red, okay, ICICI bank red, अरे ये सब रेड में है तो निफ्टी ग्रीन हो ही नहीं सकता ना, इनको परफॉर्म करना पड़ेगा, है ना। अगर ये परफॉर्म नहीं करेंगे तो आपका और सबके जो पापा हैं हमारे रिलायंस, इनके जो पापा रिलायंस है ना वो भी नीचे ही हैं, रेड पे हैं, तो कहाँ से निफ्टी आपका परफॉर्म करेगा। Okay, these stocks has to perform, but Nifty में लास्ट पाँच मिनट पे बाइंग आई। अब देखें जरा रिलायंस के लास्ट पाँच मिनट पे बाइंग आई थी कि नहीं आई थी। देखिए दोस्तों रिलायंस के लास्ट के फाइव मिनट देखिए आप, जबरदस्त बाइंग, देखिए कितनी बड़ी रेड कैंडल बनी है। इसका मतलब कल चांसेस है निफ्टी गैप अप ओपन हो, देख लीजिए। और दूसरे में भी दिखा देता हूं मैं कि इनमें लास्ट मोमेंट पर बाइंग आई है कि नहीं आई है। आईसीआईसीआई बैंक पाँच मिनट में देखिए धड़ धड़ाधड़, क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस लास्ट के। ओके, कोटक महिंद्रा नहीं हुआ, नो प्रॉब्लम। एक्सिस बैंक देखिए लास्ट के पाँच मिनट में, देखिए यहाँ पर तीन बजे के बाद बाइंग हुई है। So these are the indication दोस्तों कि आपका जो सेलिंग थ्रू आउट हुई है लास्ट में कंपनसेट हुआ है, ठीक है ना। H D F C bank पाँच मिनट पे देखिए दो जबरदस्त ग्रीन कैंडल, उसके बाद थोड़ी सेलिंग, लेकिन नीचे पिन बार बनाया हुआ है, मतलब प्राइस रिजेक्शन हुआ है बॉटम से, ठीक है। सो ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि कल निफ्टी गैप अप ओपन हो सकता है अगर ऑल बाकी फैक्टर्स अच्छे रहे, ग्लोबल मार्केट कंडीशन ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, हड़बड़ी नहीं हुई, तो अपना इंडियन इकोनॉमी इज बूमिंग यार, सो नो प्रॉब्लम, ओके। तो ये अभी निफ्टी इतना ऑल टाइम हाई चला गया, थोड़ा पुल बैक तो मारेगा यार, so that is normal, okay. So that you must understand, क्योंकि मंथली पर तो बुलिश है ना, मंथली पर अगर बुलिश है तो अभी भी हमारा जो व्यू है वो पॉजिटिव है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। So we will take as a pull back of this red candle, okay. बाकी के स्टॉक्स ने परफॉर्म नहीं किया है, लेकिन लास्ट के आधे घंटे में बहुत जबरदस्त बाइंग आई है, तो कल गैप अप ओपन हो सकता है। So that is the Nifty, okay. अब इसके लेवल में लिखवा देता हूं, आप लिख लीजिए। इसका सपोर्ट रहेगा कल का पहला सपोर्ट 19553, सेकंड सपोर्ट रहेगा 19446 और रेजिस्टेंस रहेगा 19817 और सेकंड रेजिस्टेंस रहेगा 19974। तो ये कल के निफ्टी के लेवल रहेंगे, ठीक है। निफ्टी बैंक में आ जाते हैं दोस्तों। बैंक निफ्टी में भी देखिए सेम कैंडल बनी है जो निफ्टी में बनी है, मतलब दोनों एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है ना। इसमें भी बेयरिश एनगल्फिंग बनी है, ठीक है। तो इसका भी वीकली देख लेते हैं क्या हालत है। सेम देखिए रेड कैंडल, सो वीक पर भी बेयरिश है और मंथ पर बुलिश है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म अच्छा है अपने लिए, ठीक है ना। शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा गड़बड़ हो रहा है, बट लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, ठीक है। फोर आवर्स में देख लीजिए पिन बार बना हुआ है, मतलब नीचे से प्राइस रिएक्शन लिया, और ये सपोर्ट देख लीजिए जो ब्लू लाइन मैंने बनाई, this is the support 45, 570, 11 is the major support. So यहाँ से इसने सपोर्ट लेकर ऊपर चला गया है ना। अब देखें पंद्रह मिनट के कैंडल पर शॉर्टर टाइम फ्रेम में क्या हुआ है। शॉर्टर टाइम फ्रेम पे तीन बजे के बाद जबरदस्त बाइंग आई है, okay, so it's a good sign. Bank Nifty भी कल गैप अप ओपन हो सकता है, ठीक है। देखिए पाँच मिनट में भी देख लीजिए जबरदस्त बाइंग आई है, पिन बार बना हुआ है, मतलब नीचे से प्राइस रिएक्शन मिला है, मतलब बायर्स हेवीली एंटर हुए हैं, प्राइस को नीचे नहीं जाने दिया, ठीक है ना। बट पूरे दिन सेलिंग हुई है, as it you can see पूरे दिन सेलिंग हुई है। ये देखिए यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ आज नौ बज के पंद्रह मिनट पर, उसके बाद धड़ाधड़ सेलिंग हुई है, ठीक है ना। इसलिए अराउंड तीन सौ पॉइंट के आसपास बैंक निफ्टी आज नीचे आए, राइट। तो ये उसके बाद फिर बायर्स ने कंट्रोल ले लिया तीन बजे के बाद, so it's a very good sign, okay. So monthly पर स्ट्रांग है, सो हमारा लॉन्ग टर्म व्यू अच्छा है, ओके। और यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, so that is very good, okay. अब H D F C bank and all I have shown you in the Nifty also कि परफॉर्म नहीं किया, so because of that reason also bank Nifty down है, ठीक है ना। H D F C bank और एक्सिस बैंक और कोटक महिंद्रा अगर तीनों डाउन है तो बैंक निफ्टी भी डाउन होगा, okay. That I have already told in my earlier videos, again I am telling, okay. So this is very good sign. कल के लिए शायद गैप अप ओपन होगा, that is my opinion, okay. आप भी अपना एनालिसिस करिए, रिसर्च करिए, ओके, और समझने की कोशिश करिए कल क्या होगा। अब देखिए इसके बैंक निफ्टी के भी लेवल लिख लीजिए आप। पहला सपोर्ट है forty five three ninety six, okay. दूसरा सपोर्ट है फोर्टी फाइव वन वन थ्री और रेजिस्टेंस रहेगा आपका पहला फोर्टी सिक्स वन थर्टी सिक्स और सेकंड रेजिस्टेंस रहेगा forty six five ninety two, okay. So these are the levels for bank Nifty tomorrow, okay. तो बस यही एनालिसिस था आज का। Hope you like this analysis. मैं बहुत आसानी से करता हूं दोस्तों, कोई लोगों की तरह पचास बार ऊपर नीचे लेवल दिखाना, ये दिखाना, वो सब नहीं करता हूँ। It's very easy thing, आप भी सीख जाएंगे, धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना। जो भी बैंक निफ्टी के मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है उनको रिव्यू करो पहले, ओके, और nifty 50 के जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट टॉप टेन उनको रिव्यू करो, उसके बाद आपको पता चल जाएगा निफ्टी की डायरेक्शन क्या रहेगी, ठीक है। और शॉर्टर टाइम फ्रेम पर जरूर देख लो एक बार कि कौन सी कैंडल्स बन रही है, अगर वहां पर बुलिश बन रही है तो कल की गैप अप ओपनिंग के चांसेस हो सकते हैं, ठीक है। Hope you like this analysis, like comment share करिए, मुझसे जुड़ जाइए। पहली बार देख रहे हैं तो इंस्टाग्राम पेज को तो जरूर फॉलो कर लेना दोस्तों, बहुत ही जबरदस्त आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, thank you very much for that, okay. और यूट्यूब पर हजार सब्सक्राइबर मेरे आप लोगों ने करा दिए बड़ी जल्दी, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। नया चैनल था, आप लोगों की डिमांड पर मैंने स्टार्ट किया, ठीक है। ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे और सीखते रहेंगे। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।